जैसे वा दोस्तों आज के इस वीडियो आप सभी अदिवासी कोई तुर्ष सगा समाज को बताना चाहूंगा कि अठारे सितंबर को गुंडवाना समराज के महाराजा संकर सामरावी और बेटा कुमर रगनाज सामरावी जी का पलिदान दिवस के औसर पर जबलपूर गढ़ा मंडला में मनाया जाता है तो दोस्तों अभी तक गुंडवाना की बात को सब्सक्राव नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राव कर वेल आइकन को आल प्रेस कर दिजेगा इससे नए वीडियो की अपडेट मिलता रहेगा आज हमारे गुंडवाना समराज के महान राजा संकर सामरावी और बेटा कुमर रगनाज सामरावी जी का बलिदान दिवस के औसर पर अठारे सितंबर को प्रती वर्स मनाया जाता है और उनके वो तहे दिल से याद किया जाता है अपनी मात्र भूमी की आनबान और सान के लिए अपनी जान की प्रवाहना करते हुए अपने देश के सेवा के लिए मर मिते लेकिन महान राजा संकर सा और बेटा रगनाज सा मरावी जी अंग्रेजों के सामने कभी भी घुटने नहीं टेके बताया जाता ही कि दोनों गोंड महा राजा जब अपने देवी देवताओं को गोंगो पुजापाट कर रहे थे तभी अंग्रेजों ने उन्हें पकड़ लिया और उन्हें कैद कर लिया इसके बाद अंग्रेजों का कहना था कि तुम अपने मात्र घुमी के लिए हार मान के हमारे सामने हात जोड कर हमारे घुटने टेको लेकिन गुंडवाना समराज के महान राजा संकरसा मरावी और बेटा रगुनासा मरावी जी कभी भी हार नहीं माने और नहीं घुटने ठेके इसी कारवर्स अंग्रेजों ने गोंड संगदाय के महान राजा संकर्सा और बेटा रग्मनाज सा जी को तोप के सामने बांध कर उनके ही प्रजा के सामने 18 सितंबर 1857 को धून दिया गया अर्थात उन्हें मार दिया गया लेकिन महाराजा संकर सा और बेटा रगुनाज सा जी कभी भी अंग्रेजों के सामने घुटने नहीं टेके और आज भी लोग उन्हें याद करते हैं 18 सितंबर को जबलपूर गढ़ा मंडला में अधिकतर गोंड समुदाय के लोग अर्थात सभी समुदाय के लोग एक्तरित होकर महाराजा संकर सा मरावी और बेटा कुणा रगुनाज सा मरावी जी को तहे दिल से याद करते हैं आपके मन में ऐसे महान योधाओ बीर सपूतों के लिए क्या विचार बीमर्स है कमेंट करके जरूर बताईएगा जै सिबा, जै गुंडवना, जै सम्मिधान